हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Doubtnut लाइव पे। तो काफी दिनों बाद हम सब मिल रहे हैं, तो सबसे पहले बताइए कैसे हैं आप सभी? भूल तो नहीं गए मुझे कि मैं क्या पढ़ा रही थी, हम कहाँ पे थे, क्या एंड करा था, सब याद है या थोड़ा रिवीजन कराऊं मैं? चलो तो थोड़ा एक बार रिवीजन कर देख लेते हैं कि हमने लास्ट क्लास जब लास्ट वीक पे एंड करी थी तो हमने क्या देखा था। भाई लास्ट लास्ट क्लास हमने फ्रेंच रिवॉल्यूशन के बारे में पढ़ी थी कि कैसे फ्रेंच रिवॉल्यूशन हुआ, उसके बाद कैसे कलेक्टिव सेंस ऑफ आइडेंटिटी आया, कैसे नेशन स्टेट्स बने, फ्रेंच रिवॉल्यूशन से क्या चेंजेस आए। हमने नेपोलियन के बारे में पढ़ा था, नेपोलियन आया, उसने नेपोलियन कोड लेके आया। फिर हमने ये भी देखा कि कैसे जो नेपोलियन के सपोर्टर थे वो उसको एंड में आके अपोज करने लगे। ठीक है, तो ये हमारी लास्ट क्लास थी। छोटा सा चिंटू सा मैंने रिवीजन आपको दे दिया है, तो अब फटाफट से NCERT बुक ओपन कर लो। आज हम शुरू करेंगे बिल्कुल नया नवेला टॉपिक। क्या है हमारे टॉपिक का नाम? चलिए टॉपिक देख लेते हैं। टॉपिक है the making of nationalism in Europe. भाई चैप्टर का नाम है कि rise of nationalism in Europe, तो यही से शुरुआत हुई making of nationalism in Europe की। यूरोप में नेशनलिज्म कैसे आया? अब हमने एक चीज पढ़ी थी जब क्लास नाइन्थ पढ़ रहे थे, तो हमने एक चीज पढ़ी थी कि भाई फ्रेंच रिवोल्यूशन हुआ था, फ्रांसीसी क्रांति से ही जो थे आगे सारी जगहों पे क्रांति हुई थी, उसी से लोग इंस्पायर हुए थे। फ्रेंच आर्मी जो थी वो जगह जगह पे जा रही थी, ये हमने लास्ट क्लास में भी पढ़ा था। भाई नेपोलियन क्या कर रहा था कि अपनी army all over the world भेज रहा था, पूरे यूरोप में भेज रहा था। और फ्रेंच आर्मी ने भी क्या सोच लिया था कि जो फ्रांस में हुआ है, जैसी रिवोल्यूशन फ्रांस में आई है वैसे ही हम क्या लेके आएंगे, ऑल ओवर द वर्ल्ड भी लेके आएंगे, ऑल ओवर द यूरोप लेके आएंगे। वहां के लोगों को मोनार्की से जो है डिपोजिट डिपोजिटिज्म से जो है वो हम क्या कराएंगे, आजाद कराएंगे। डिपोजिटिज्म मतलब होता है कि जो निरंकुश शासन होता है उससे आजाद कराएंगे। तो चलो अब तो ये तो बात हुई थी कि भाई यहाँ से हमारी क्रांति आई, तो अब यूरोप की बात कर रहे हैं कि भाई यूरोप में खाली फ्रांस तो आता नहीं है, और भी कंट्रीज आती हैं। तो अब हम पढ़ते हैं, बुक ओपन कर लिया है, बुक ओपन करने के साथ नोट्स वाली कॉपी ओपन कर लो और फटाफट से सुंदर सुंदर शब्दों में सुंदर सुंदर हेडलाइन डालो, हेडिंग डालो, that is the making of nationalism in Europe. आई बात समझ में? चलिए शुरू करते हैं। कहाँ से? अब बात हुई कि हम यूरोप की बात कर रहे थे, तो भाई यूरोप की बात करते हुए यूरोप में खाली फ्रांस तो आता नहीं है, और भी किंगडम्स होते थे भाई। जिन जर्मनी, हम अलग अलग कंट्रीज के नाम पढ़ते हैं, इटली, जर्मनी, स्विट्जरलैंड, क्या ये कंट्रीज पहले भी थी? नहीं। क्या नेशन स्टेट्स पहले भी थे? नहीं। मॉडर्न स्टेट, चलो बता दो, मॉडर्न स्टेट भी पहले थे? नहीं थे भाई। पहले क्या था, सबके किंगडम्स हुआ करते थे। किंगडम्स मतलब अपने साम्राज्य हुआ करते थे। क्या हुआ किंगडम मतलब? अपना जो साम्राज्य हो गया या अपनी टेरिटरी हो गई, वो हुआ करता था। ऐसा नहीं था कि भाई इसको ये एक नेशन हो गया, फ्रांस एक नेशन हो गया। पहले फ्रांस नेशन नहीं हुआ करता था, पहले होते थे किंगडम्स, ड्यूचीज।
कैंटॉन्स, ड्यूचीज कौन से होते हैं? जो यहाँ पे ड्यूक और ड्यूचेस का जो होता है राज होता है। कैंटॉन्स क्या होते हैं? ये जो किंगडम होते हैं ना, उन्हीं की सब टेरिटरी होते हैं। किंगडम की जो सब टेरिटरी मतलब मतलब किंगडम का ही छोटा जो पार्ट होते हैं वो होते हैं कैंटॉन्स। तो पहले ऐसा नहीं होता था कि भाई एक अलग देश है, दूसरा अलग देश है, ये भी देश ये भी देश, एक राजा का साम्राज्य है, सिंपल बात है। यहाँ पे एक राजा राज करता है, इस देश इस जगह पे इस देश का राजा रा, राज करता है। अब क्या हुआ, किसी राजा का मन किया भाई मेरे को अपना एरिया बढ़ाना है, मेरे को अपना किंगडम बढ़ाना है, सुबह उठा युद्ध पे गया और वो युद्ध जीत के आगे जीत गया तो साम्राज्य उसका, हार गया तो दूसरे वाले राज्य का। तो ये बिल्कुल थी वही एक क्लियर बाउंड्री नहीं थी, वही जो होती है ना एक यूनिफाइड या क्लियर बाउंड्री टेरिटरी नहीं थी। पहले था भाई उठे, मन किया आज युद्ध लड़ने जाना है, अब बहुत हो गया, ये छोटा राज्य पड़ रहा है, मेरे लोग समा नहीं रहे इसमें, मैं जाऊंगा युद्ध करके आऊंगा, मैं गया युद्ध पे गया, जीत के आया और ये एरिया भी मेरा हो गया। तो ये बात तो थी कि भाई ये ऐसे होते थे किंगडम्स। अब उसके बाद क्या होता था, उन ने, आप जब नेशन या मॉडर्न स्टेट की बात करते थे, नेशन स्टेट में क्या होता था कि लोगों की एक कलेक्टिव पहचान हुआ करती थी, आइडेंटिटी हुआ करती थी, कॉमन आइडेंटिटी। कॉमन आइडेंटिटी से मतलब क्या था कि उनमें जो कुछ चीजें कॉमन हुआ करती थी जिससे वो फील आती थी कि ये इस देश के लोग हैं। जैसे हमने फ्रांस में पढ़ा था, उनका नेशनल फ्लैग हो गया, ठीक है, उनकी लैंग्वेज हो गई। बट इन ये जो किंगडम्स हुआ करते थे इनके साथ क्या दिक्कत थी भाई, इन सबके पास डिफरेंट लैंग्वेज हुआ करती थी, अलग अलग तरह के लोग, अलग अलग तरह की बातें, अलग अलग तरह की भाषा, ठीक है। अब इसके बाद देखते हैं ईस्टर्न और सेंट्रल यूरोप में क्या थे, ऑटोक्रेटिक मोनार्कीज थी। ऑटोक्रेटिक मोनार्कीज क्या होती है बेटा? ऑटोक्रेटिक होता है अपना निरंकुश शासन जो होता है, मतलब किसी के ऊपर इस यहाँ पे जो राजा है उसके ऊपर कोई रोक नहीं लगा सकता। मोनार्की मतलब जो हमारा राजा या रानी का शासन होता है, किसी एक के पास पावर होती है, तो मोनार्की तो हो गया किसी एक पर्सन के पास जो होती है वो सारी पावर होती है। और ऑटोक्रेटिक जो हो गया अपना वो हो गया जिसके ऊपर कोई रोक नहीं लगा सकता, वैसा वाला शासन था। अपन यही पढ़ते थे फ्रेंच में, जब फ्रांस में जब किंग लुई का राज था तो क्या था, ऑटोक्रेटिक मोनार्की थी, उसकी बात पे कोई रोक लगा सकता था? कोई भी नहीं। राजा वहां पे सबसे ऊपर हुआ करता था, यही पढ़ा ना अपन ने अभी तक। तो वही था जो भी ईस्टर्न और सेंट्रल यूरोप था। कहाँ की बात कर रही हूं मैं? ईस्टर्न और सेंट्रल यूरोप की। <coughs> तो यहाँ पे क्या था, यहाँ पे ऑटोक्रेटिक मोनार्की थी, पहला कैरेक्टरिस्टिक हुआ। दूसरा कैरेक्टरिस्टिक क्या हुआ, बट ऑटोक्रेटिक मोनार्की होने के बावजूद भी अलग अलग तरह के लोग यहाँ पे रहा करते थे, डाइवर्स पीपल। मतलब जैसे भारत है, भारत में हर धर्म के, हर जाति के, हर भाषा के, हर तरह के लोग रहते हैं। वैसे ही यहाँ पे ईस्टर्न और सेंट्रल यूरोप में क्या हुआ करता था, हर धर्म के, हर जाति के, हर भाषा के जो लोग होते थे वो रहा करते थे। चलो कोई डाउट आपको, चलिए देखते हैं, डाउट्स देखते हैं फटाफट से। कोई डाउट आया अभी तक? तो बेटा क्या करेंगे अपन, डाउट एक एक स्लाइड कंप्लीट करेंगे और डाउट उसके बाद लेंगे, ठीक है, ताकि क्या होगा अपन भी कोर्स अपने को भी फिनिश करना है ना, तो कोर्स भी फिनिश होगा, डाउट भी क्लियर करेंगे।
अच्छा, ड्यूशीज एंड कैंटोन्स। ड्यूशीज जो होते हैं, ड्यूशीज वो होते हैं बेटा जहां पे किसी राजा का या ड्यूक या ड्यू डचेस का राज होता है, ड्यूक या डचेस। जैसे आपने प्रिंस विलियम का नाम सुना है, आ, केट, आ, अभी जो प्रिंस हैरी हुआ करते थे और प्रिंस विलियम जो इंग्लैंड के किंग और क्वीन जो होते हैं, ठीक है, उनके जो बच्चे होते हैं उन्हें ड्यूक या डचेस कहते हैं। और कैंटोन्स जो होते हैं बेटा, कैंटोन्स होते हैं सब टेरिटोरियल रीजन, मतलब ये हमारा किंगडम हुआ, किंगडम के अंदर के जो सब टेरिटोरियल रीजन होते हैं, सब टेरिटोरियल मतलब छोटे जो रीजन होते हैं वो। ऑटोक्रेटिक बेटा होता है निरंकुश, मतलब जिसपे कोई रोक ना हो, ठीक है। इसके बाद एग्जाम्पल बेटा किसका चाहिए आपको, और ड्यूटीज मतलब मैंने ड्यूटीज मैंने आपको बताया कि भाई ये जो भी इटली वगैरह जो भी स्टेट्स हैं इनमें कहीं पे भी क्या होता था, कोई ये स्टेट नहीं होते थे, इन सिर्फ राजाओं का बेसिकली आपको याद क्या करना है, बात का सार समझो कि, कि किसी राजा का राज हुआ करता था, कोई गवर्नमेंट नहीं हुआ करती थी, ठीक है। बोर्ड का सिलेबस बेटा अपन डिस्कस कर चुके हैं, बट एक बार फिर भी मैं आपको बात की किसी क्लास में बताऊंगी तो ठीक है। These are, अब फर्स्ट पॉइंट जो रिपीट करने के लिए बोल रहे थे, फर्स्ट पॉइंट मैंने यही समझाया कि जैसे आज मॉडर्न स्टेट होते हैं, नेशन स्टेट्स होते हैं, वैसे नहीं हुआ करते थे, ठीक है। हाँ स्क्रीनशॉट ले लो यार, बिल्कुल ले लो, कोई लोड नहीं है अपने को, ठीक है। मैं अच्छी हूँ बेटा, आप बताओ, ठीक है। तो अब इसके आगे चलते हैं कि भाई फोर्थ पॉइंट हमने क्लियर करा कि यूरोप और सेंट्रल यूरोप में जो क्या थी, ऑटोक्रेटिक, ऑटोक्रेटिक मोनार्की थी। ऑटोक्रेटिक मोनार्की मैंने आपको समझा दी कि ऑटोक्रेटिक मोनार्की क्या है। फिर इसके बाद वही जो आप एग्जाम्पल मांग रहे हो ना कि किंगडम, इन सब के एग्जाम्पल क्या है, अपन बोलते हैं ब्रिटेन का किंगडम, ब्रिटेन किंगडम जो था, इंग्लैंड का किंगडम, तो वही एग्जाम्पल सी जर्मनी, इटली और स्विट्जरलैंड, ये जो थे ये डिवाइड हो रखे थे किंगडम, ड्यूशीज एंड कैंटॉन्स में, ठीक है। आई बात समझ में, एग्जाम्पल आए समझ में, ठीक है। अब यहाँ पे देखो कैरेक्टरिस्टिक समझो इधर का कि ये तीन कंट्रीज हैं, अलग-अलग नाम से डिवाइड हो रखी है इस तरीके से, बट यहाँ पे किसका राज था, इन पे अपने अपने राजाओं का राज था। ऐसा नहीं था कि कोई एक बंदा राज कर रहा था इन पे, बस अपने अपने अलग-अलग राजा थे। जैसे अपने इंडिया में क्या होता है, मेवाड़ के अलग राजा थे, महाराणा प्रताप हो गए, जो मराठा साइड के थे वो शिवाजी हो गए, तो वैसे इनके भी अलग-अलग राजा हुआ करते थे, इन पे भी अलग-अलग डिफरेंट रूलर्स हुआ करते थे। दीपिका क्या समझ नहीं आ रहा है मुझे ये बताओ, उसके बाद रिपीट करेंगे अपन। These people had nothing in common. अब देखो ये तीन स्टेट्स की बात कर रहे हैं, ये तीन कंट्री की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये तीन कंट्रीज को में कुछ भी कॉमन नहीं था। जैसे लोगों में होता है ना, क्योंकि भाई जब तक आपका नेशन स्टेट नहीं बना है, आपका मॉडर्न स्टेट नहीं बना है, आपके पास कॉमन चीज कैसे आएगी? कॉमन होने के लिए आपको एक फीलिंग तो आनी चाहिए कि हमारे बीच हम लोग एक कॉमन लोग में आते हैं या हमारे लिए एक चीज कॉमन है, कोई फीलिंग है ऐसी? अभी तक तो नहीं है, रिवोल्यूशन ही नहीं आया था। तो भाई इनके पास कुछ भी कॉमन नहीं था। कॉमन क्या था? इनका राजा, सिर्फ इनका राजा जो था वो फिर भी इन लोगों का कॉमन होता था। जैसे सपोज करो जर्मनी अकेले में 39 सिटीज या सिटीज़ हुआ करती थी जर्मनी के अंदर ही, और उन 39 सिटीज़ में भी भाई अलग अलग तरह की बातें, अलग अलग तरह की भाषाएं, अलग अलग लोग, हर तरह के लोग। तो उनका कॉमन क्या था? सिर्फ जर्मनी का राजा कॉमन था। आई बात समझ में? तो इनके पास कुछ भी कॉमन नहीं था, इन सबके पास डिफरेंट लैंग्वेजेस थी और सब अलग अलग एथनिक ग्रुप से थे। एथनिक ग्रुप जो होता है वो कल्चरल ग्रुप होता है। एथनिक मतलब हो गया अपना कल्चरल ग्रुप हो गया। आई बात समझ में? चलो फर्स्ट स्लाइड में किसी को कोई डाउट है? फटाफट से बताओ, फर्स्ट स्लाइड में कोई डाउट है तो हम नेक्स्ट स्लाइड में चलेंगे। चलो ऑटोनम, हाँ ठीक है, आगे और आगे। क्विज बेटा एंड में खेलेंगे अपन, क्विज शुरू पढ़ तो लो पहले, ठीक है, हिंदी में ही पढ़ा रही हूँ बेटा। कैंटॉन मतलब सब टेरिटरी, कोई छोटा पार्ट, किसी भी राज्य का एक छोटा पार्ट। सर्फडम बेटा लास्ट क्लास का सवाल है बट फिर भी बता देती हूँ, दास बनाना जिसे कहते हैं वो सर्फडम होता है, ठीक है। You don't understand in English, I am already talking in Hindi यार बेटा, मैं हिंदी में ही बात कर रही हूँ, ठीक है। उसके बाद फोर्थ पॉइंट समझ में नहीं आया, fourth point one two three four, Germany, Italy और स्विट्जरलैंड। भाई बताया गया है कि किंगडम के एग्जाम्पल जो पूछ रहे थे, जर्मनी का एग्जाम्पल ले लो, इटली का एग्जाम्पल ड्यूश का ले लो, स्विट्जरलैंड का एग्जाम्पल कैंटॉन्स का ले लो। तो ये एग्जाम्पल दिए गए कि ये तीनों कंट्रीज जो है वो इस तरीके से डिवाइड होती गई थी। चलिए फटाफट से आते हैं अगली क्लास में, अगली सॉरी अगली स्लाइड पे आते हैं हम। भुलाओ मत यार, मैं पढ़ाने आई हूँ तुम्हें तो, ठीक है। एग्जाम्पल, अब यहाँ पे ये जो बात है ना, ये जो बात इतनी देर से अपन पैराग्राफ में पढ़ रहे थे कि भाई इनके पास कोई राजा, एक ही राजा था, कोई कॉमन लैंग्वेज नहीं थी, इस चीज को एक एग्जाम्पल से समझते हैं। बहुत भारी भारी टर्म्स हैं, बहुत बड़ी बड़ी चीजें हैं, बट एक बात बता देती हूँ, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। सिंपल बात है, इस पे इतना फोकस करने की जरूरत नहीं है, बट आपको कंसेप्ट समझना है। ये बहुत बड़ी बड़ी टर्म्स है, आप बोलोगे यार मैम इतनी कंट्रीज कैसे याद रखनी है, ये कैसे होगा, वो कैसे होगा, इतने नाम भूल ही जाएंगे, हो ही जाता है यार, हिस्ट्री में तो वैसे ही कंफ्यूजन हो जाता है, कैसे याद रखेंगे। तो बेटा बात का सार समझना है इस टॉपिक से कि भाई यहाँ पे नेशनलिज्म आया कैसे। तो अब आया कैसे, आने से पहले हम प्रीवियस सिचुएशन तो देखेंगे ना कि पहले की सिचुएशन क्या थी, तो उस सिचुएशन के लिए अपन ये देखेंगे कि भाई पहले सिचुएशन क्या थी, उसके बाद अपन देखेंगे कि आगे हुआ क्या। तो चलो हैप्सबर्ग एम्पायर, तो मेन इंपॉर्टेंट कौन हुआ यहाँ पे, हैप्सबर्ग एम्पायर। हैप्सबर्ग एम्पायर मतलब एम्पायर मतलब एक राज्य, मतलब राज्य। एम्पायर होता है कि किसी राजा के अंडर में जो भी एरिया आ रहा है वो उसका एम्पायर हो गया, किंगडम हो गया, एक ही बात, साम्राज्य मतलब सब एक सिनोनिम है। तो ठीक है, एम्पायर जो था हैप्सबर्ग एम्पायर था, उसका रूल कहाँ कहाँ पे था? सबसे पहले ऑस्ट्रिया पे था, हंगरी पे था। अब ऑस्ट्रिया और हंगरी में, ऑस्ट्रिया और हंगरी के अलग अलग मतलब अलग अलग जगह, अलग अलग लोग। आप इसे इमेजिन करो, ये हमारा इंडिया है, इंडिया के ऊपर जो रूल है, इंडिया के ऊपर रूल है किसी भी राजा का, तो रूल उसने क्या करा, राजस्थान पे, महाराष्ट्र पे, पंजाब पे ऐसे ले लिया। अब राजस्थान में लोग अलग, महाराष्ट्र में लोग अलग, पंजाब में लोग अलग, हरियाणा में लोग अलग, यूपी में अलग, बिहार में अलग, ठीक है। अब इस हंगरी और ऑस्ट्रिया के अंदर भी क्या आते थे, अल्पाइन रीजन आते थे। और अल्पाइन रीजन में कौन कौन सी कंट्रीज आती थी? Tyrol, Austria, Switzerland and Bohemia. Bohemia singer तो याद नहीं आ रहा है ना किसी को, ठीक है, ठीक, यहीं से, यहाँ से नहीं आया बोहेमिया, इस बात को मत सोच लेना बोहेमिया यहाँ से आया है, ठीक है। चलो ठीक है, इसके बाद है in these areas the aristocrats were German speaking. अब यहाँ पे एक पॉइंट समझो जो समझने लायक है, एरिस्टोक्रेट्स ये वर्ड क्या कहता है, क्या इंपॉर्टेंट है, क्या मतलब है, फटाफट से कमेंट्स में बताओ। किसी को इसका मतलब पता है तो चीटिंग करके नहीं बतानी है, फटाफट से मतलब पता है तो ठीक है, नहीं तो अपन यहीं पे बताएंगे। एरिस्टोक्रेट्स मतलब क्या होता है? एरिस्टोक्रेट्स मतलब होता है बेटा कि एरिस्टोक्रेट्स, जल्दी से बताओ, आता है एरिस्टोक्रेट का मतलब सबको? एरिस्टोक्रेट जो होता है वो बंदा जिसके पास हायर पावर होती है, ठीक है। चलो एरिस्टोक्रेट की बात समझ लो, क्योंकि इंपॉर्टेंट कंसेप्ट यहाँ पे यही है कि एरिस्टोक्रेट आप बार बार पूछोगे कि मैम ये क्या होता है। Exactly, very good Nidhi, high class people, high society वाले जो पीपल होते हैं वो होते हैं, ठीक है। तो एरिस्टोक्रेट्स आर दोज पीपल जो कि सोसाइटी में हायर पोजीशन पे होते हैं। जैसे अपन ने फ्रेंच रिवोल्यूशन पढ़ा था, फ्रेंच रिवोल्यूशन में अपन ने क्या पढ़ा, नोबेलिटी वाले लोग जिनके पास कोई अच्छा पोजीशन होती है, कोई सोसाइटी में पा, पावर होती है, दैट इज एरिस्टोक्रेट। नोबेलिटी वाले जो ग्रुप के होते हैं, राजा या कोई अच्छे परिवार से जो बिलोंग करते हैं, ऐसी सोसाइटी जो बोलती थी, वो होते हैं aristocrat. Higher power, rich people. Rich people अपन यहाँ पे कंसिडर नहीं करेंगे क्योंकि यार पता है क्या, मिडिल क्लास वाले भी अमीर हो जाते थे, बट क्या होता था कि उनको भी ना, उनको वो पोजीशन नहीं मिल पाती थी। पोजीशन मतलब जो बर्थ के टाइम से आपको प्रिविलेज मिले होते हैं। अमीर मिडिल क्लास वाले भी हो सकते थे यार, बिजनेसमैन जो थे थर्ड क्लास वाले, उनके पास भी तो पैसा हो गया था, बट क्या वो नोबेलिटी में आ पाए? कभी नहीं आ पाए ना, क्योंकि ये जो एरिस्टोक्रेट्स होते थे इन्हें बर्थ के साथ प्रिविलेज मिली होती थी, ठीक है। तो एरिस्टोक्रेट्स कौन से हो गए? यहाँ पे एरिस्टोक्रेट्स हुआ करते थे। एरिस्टोक्रेट्स जो जर्मनी में अपर क्लास वाले लोग होते थे। कोई भी डाउट? चलिए आगे बढ़ते हैं। एरिस्टोक्रेट्स होते हैं जर्मनी में, जर्मन पे जर्मन बोला करते थे। इसके बाद लोम्बार्डी और विनेतिया में लोग इटालियन बोला करते थे। भाई इसमें कंफ्यूज मत होना ज्यादा, इसका डाउट सेशन अपन बिल्कुल भी इतना फोकस होके नहीं करेंगे क्योंकि बेटा ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आपकी NCERT में दिया हुआ है, एग्जाम्पल दिया हुआ है, तो अपन इस चीज पे फोकस रखेंगे कि भाई हम एक लाइन भी स्किप ना करें। हाँ, तो एरिस्टोक्रेट्स जो होते थे वो जर्मन स्पीकिंग लोग होते थे। और उसके बाद लोम्बार्डी हमने नाम पढ़ा था, लोम्बार्डी और विनेतिया, विनेतिया जो थे वहां के लोग इटालियन बोला करते थे। अब इसके बाद हंगरी में आधी से ज्यादा पॉपुलेशन मेगर बोला करती थी, दूसरी पॉपुलेशन जो है अदर डायलेक्ट्स बोला। डायलेक्ट्स जो होते हैं, डायलेक्ट्स क्या होते हैं, अलग अलग भाषाएं जो होती हैं वो डायलेक्ट्स मतलब होता है डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज, अलग अलग भाषा को बोलते हैं डायलेक्ट। दोबारा से बता देती हूँ, डायलेक्ट का मतलब क्या होता है, डिफरेंट लैंग्वेज या डिफरेंट भाषा, अलग अलग भाषा जो होती है दैट इज डायलेक्ट। समझे बात को? शुरुआत से देखते हैं। हैब्सबर्ग एम्पायर था। हैब्सबर्ग एम्पायर का रूल कहाँ पे था? ऑस्ट्रिया और हंगरी पे था, ठीक है। ऑस्ट्रिया और हंगरी पे था। इसके अलग-अलग जगह रीजन्स होते हैं, जैसे इंडिया हो गया, इंडिया के अलग रीजन्स कौन से हो गए, अलग-अलग जितने भी स्टेट्स हो गए, ये सारे 28 के 28 स्टेट्स हो गए, 29 के 29 स्टेट्स हो गए। अब इसके बाद हर रीजन की अलग-अलग लैंग्वेज, जैसे राजस्थान में मारवाड़ी चलती है, मेवाड़ी चलती है, हरियाणा में हरियाणवी चलती है, दिल्ली में दिल्ली वालों की चलती है, तो बस वैसी जो होती है वो लैंग्वेजेस। तो ठीक है, अब लैंग्वेज देख रहे हैं। एरिस्टोक्रेट्स कौन से हुए? जो अपर सोसाइटी के लोग होते थे। तो जो अपर सोसाइटी के कहाँ पे हैब्सबर्ग एम्पायर में जितने भी लोग थे वो क्या बोला करते थे? जर्मन बोला करते थे। इसके बाद लोम्बार्डी और विनेता के लोग क्या बोलते थे? इटालियन बोला करते थे। अब इसके बाद क्या थे, हंगरी के जो आधी पॉपुलेशन थी वो मेगर बोला करती थी। इसके बाद जो थे बाकी बचे कुछ लोग जो हो गए वो अपनी अपनी डिफरेंट लैंग्वेज बोला करते थे। डायलेक्ट्स मतलब हो जाता है डिफरेंट लैंग्वेज, रीजनल लैंग्वेज, जो देसी भाषा होती है वो बोलते थे। ओके ओके इसके बाद था गैलिशिया। गैलिशिया के एरिस्टोक्रेट्स मतलब गैलिशिया में जो अपर क्लास वाले थे वो पॉलिश बोला करते थे। पोलैंड की लैंग्वेज होती है पॉलिश, तो पॉलिश बोला करते थे। वहां पे किसान भी जो रहा करते थे वो भी अलग-अलग ग्रुप से होते थे, तो वैरायटी बहुत थी। इसके बाद बोहेमियाज और जो स्लोवास थे वो क्या करते थे, वो अपनी अपनी लैंग्वेज बोला करते थे। क्रोट्स जो थे वो अलग लैंग्वेज, क्रोट्स होते थे अलग। ये जो सोसाइटी बता रहे हैं बेटा, ये बोहेमिया जो है ये सिटी है, मतलब एक एम्पायर टाइप मान लो, सिटी मतलब मानो एम्पायर मान लो। स्लोवास जो है वो भी एक एम्पायर है, कहाँ पे, नॉर्थ में। उसके बाद स्लोविन्स जो है वो कैरिलोना में। ये जो है अपनी अलग-अलग लैंग्वेजेस बोला करते थे। तो बात का सार समझो, इस बात का कंक्लूजन समझो। NCERT में इतना बड़ा एग्जाम्पल जो लिख दिया वो कहना क्या चाह रहा है, वो ये कहना चाह रहा है भाई एम्पायर होता था, लोगों के किंगडम हुआ करते थे। एक राजा है उसका बहुत बड़ा साम्राज्य है, ठीक है, उसके बहुत बड़े साम्राज्य में अब अलग-अलग राज्य आते हैं, अलग-अलग देश, अलग राज्य समझ लो, देश समझ लो, वो आते हैं। उन देशों में भी अलग-अलग तरह के लोग रहते हैं। अपर सोसाइटी वाले अलग लैंग्वेज बोल रहे हैं, लोअर सोसाइटी वाले अलग लैंग्वेज बोल रहे हैं। कोई किसी जगह का है तो जर्मन बोल रहा है, कोई इटालियन बोल रहा है, कोई मेगर बोल रहा है, आधी वैरायटी अपनी देशी भाषा में काम चला रही है, ठीक है। इसके बाद जो है बोहेमिया वाले अपनी भाषा में देख रहे हैं। तो ये बात समझो कि कितनी बड़ी डाइवर्सिटी थी और इन लोगों के पास यूनिटी का कोई भी स्कोप नहीं था। अब आप बताओ इनमें से एक भी बात आई कि भाई इनमें एक चीज कॉमन है, क्या कॉमन है? सिर्फ हैब्सबर्ग एम्पायर, मतलब जो राजा राज करता था वो। इसके अलावा क्या कॉमन है इनके अंदर? कुछ भी नहीं। तो ये बात थी कि भाई किंगडम होता था पर इनमें नेशन स्टेट जैसी कोई भी फीलिंग नहीं हुआ करती थी। चलिए फटाफट से डाउट्स देखते हैं, इसमें किसी का कोई डाउट है? चलिए डाउट्स देखते हैं। डाउट क्या है सबके? वैसे आना नहीं चाहिए इसमें डाउट, क्योंकि इस पे से ज्यादा हम दूसरे पॉइंट पे फोकस करेंगे।
भाषा की वजह से झगड़ा नहीं होता था बेटा, होता था ना, बट इतना लोगों को माइंड नहीं किया करते थे। थर्ड पॉइंट बेटा, एरिस्टोक्रेट्स, मैंने वही बताया कि वो बच-, वो लोग जो अपर सोसाइटी के थे वो जर्मन बोला करते थे, बट लोम्बार्डी और विनेता के कुछ जो लोग थे वो इटालियन बोला करते थे। जीनल, आपको क्या समझ नहीं आया है वो समझाइए मुझे, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हैप्सबर्ग बेटा एम्पायर किसी राजा का नाम होता था, वो हैप्सबर्ग होता है। हैप्सबर्ग जगह है एक, तो हैप्सबर्ग का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। उसके बाद बताइए पीजेंट्स कौन सी लैंग्वेज बोलते थे? वही तो बता रही हूँ कि अपनी अपनी लैंग्वेज। किसान, अब ऐसा थोड़ी है कि इतने जरे लोग हैं, आप इंडिया में देख लो हर गांव का किसान एक लैंग्वेज बोलता है क्या? तो सबकी यही बताना चाह रहा है, सबके अपने अपने ग्रुप थे और जो इनके ग्रुप थे वो वैसी लैंग्वेज बोला करते थे। चलिए अगली स्लाइड देखते हैं। अब अगली स्लाइड क्या कहती है अपने को? अगली स्लाइड कहती है कि भाई the aristocracy, यही बात जो मैं समझाना चाह रही थी। <coughs> एरिस्टोक्रेसी क्या होती है, सॉरी, कि एरिस्टोक्रेसी क्या है। अब हम एक टॉपिक पढ़ेंगे NCERT का ही है, the aristocracy and the new middle class. Middle class में कौन आए और एरिस्टोक्रेसी में कौन आए, ये टॉपिक अपने को पढ़ना है। तो सबसे पहले अपन फीचर्स पढ़ेंगे the aristocracy के। अभी एरिस्टोक्रेट मतलब समझाया कि अपर सोसाइटी वाले, तो एरिस्टोक्रेसी भी वही होती है जिनको अपर सोसाइटी वाले जो होते हैं, अपर क्लास वाले या फिर सोसाइटी में जिन्हें कोई पोजीशन मिली हुई होती है, नोबेलिटी वाले, इसको हम सिंपल लैंग्वेज में बोले ना तो हम इसे कह सकते हैं नोबेलिटी वाले, ठीक है, जो फ्रेंच सोसाइटी के अकॉर्डिंग कह सकते हैं, जो नोबेलिटी सोसाइटी से बिलोंग करते हैं, नोबेलिटी स्टेट से बिलोंग करते हैं, वो होते हैं एरिस्टोक्रेसी, ठीक है। एरिस्टोक्रेट्स कौन होते थे? चलो अब NCERT की भाषा में पढ़ेंगे कि NCERT क्या कह रही है। NCERT कह रही है कि एरिस्टोक्रेट्स होते थे रिच, पैसे वाले, ठीक है, जिनका कहा था यूरोप पे दबदबा था, डोमिनेटिंग होता है, दबदबा होना, प्रभाव होना, ठीक है। हम बोलते हैं ना ये बहुत डोमिनेट है, मतलब हमारे ऊपर हक जमा रहा है, प्रभाव है इसका। तो प-, अब सोसाइटी की तो यही बात है, जिसके पास पैसा है उसकी चलती है, ठीक है। तो भाई एरिस्टोक्रेट्स जो थे वो रिच क्लास वाले होते थे, जिनका यूरोप पे पूरा रा-, डोमिनेशन था, राज चला करता था, मतलब बात जो होती थी इन्हीं की सुनी जाती थी, ठीक है। पहला कैरेक्टरिस्टिक याद हुआ सबको, ठीक है। चलो, इन सोसाइटी के मेंबर का एक कॉमन वे था लाइफ का, मतलब होता है, आपको याद है कभी खुशी कभी गम देखी है आपने, जब शाहरुख जो लंदन में काजोल होती है तो उनकी पड़ोसी अपने बच्चे को छोड़ने आती है और फिर वो अपनी मम्मी के साथ एक्टिंग करते हैं, hello mister sweetie, have some sugar, have some tea. तो वही इनका एक तरीका हुआ करता था, एक कॉमन लाइफस्टाइल जो होती थी कि भाई बहुत तहजीब के साथ रहना, सोफिस्टिकेशन के साथ रहना। साउथ दिल्ली की लड़कियां देखिए कभी आपने, वैसा।
कि साउथ दिल्ली वाले जो लोग होते हैं वैसा कि members of this society has a common way of life, मतलब कि भाई एक बहुत तरीके से रहना, तहजीब से रहना कि भाई ऐसे, हाँ आप उठ रहे हैं बैठ रहे हैं, शो ऑफ वाली जो लाइफ होती है, क्योंकि रिच है तो भाई अब शो ऑफ तो करेंगे, शो ऑफ मतलब होता है दिखावा करना, तो वो वैसी वाली लाइफ में जिया करते थे कि भाई हम और ऐसे हम रिच हैं, हम एरिस्टोक्रेट्स हैं, हम नोबेलिटी वाले, वैसे ये लोग हुआ करते थे। तीसरे होते थे कि भाई they were the owner of estates in the village and big houses. कौन होते थे? बड़े बड़े कोठियों के मालिक। सीधी बात हमें याद रखना है अपने को, बड़े बड़े जो गांवों में एस्टेट्स मतलब होता है खेत जो होते हैं, बगान जो होते हैं उनके मालिक, बड़े बड़े घरों के मालिक, कोठियों के मालिक जो होते हैं। क्योंकि ये चीज अपन ने कहाँ पढ़ोगे, फ्रेंच रिवोल्यूशन पढ़ी होगी। तो फ्रेंच रिवोल्यूशन में क्या हुआ था कि जब पीजेंट्स थे उन्होंने क्या करा था, नोबेल पीजेंट्स कहाँ होते हैं, गांव के अंदर होते हैं। तो गांव में उन्होंने क्या करा था, क्लास नाइन्थ रिवाइज करो बेटा, क्योंकि ये चैप्टर क्लास नाइन्थ से पूरा रिलेटेड है, तो फ्लैशबैक तो जाना पड़ेगा कि भाई फ्रेंच रेवोल्यूशन में पीजेंट्स ने जब हमला करा था तो किस पे करा था, नोबल क्लास वालों पे करा था। उनके घर कहाँ पे थे, गांव में थे, बड़े बड़े जो घर हुआ करते थे। तो बस वही बात है, सिंपल तीन पॉइंट्स अभी तक हमने पढ़े। पैसे वाले हुआ करते थे, इनका एक कॉमन वे था क्योंकि सब एक ही तरह की लाइफस्टाइल फॉलो किया करते थे। चाय में दो चम्मच चीनी तो चाय में दो चम्मच चीनी, सीधी बात, ठीक है। तीसरा था कि भाई ये बड़े बड़े घरों के कोठियों के मालिक हुआ करते थे, बड़े बड़े घर जमीन जायदाद के ये मालिक हुआ करते थे और सारे के सारे फ्रेंच बोला करते थे। ली क्वांट्रले, ली मदाम, ली पैट्रिया, ऐसे ली सिटीजन, ये वाली, ये वाली लैंग्वेज जो बोला करते थे। फैमिलीज जो होती थी इनकी ना आपस में ही शादियां हो जाया करती थी, मैट्रिमोनियल अलायंसेस जो होते हैं। अब सुनो एक बात है, ये तो सोसाइटी का रूल है जनरली, जो हम पुराने टाइम में मूवीज में भी देखते थे कि भाई जो रिच फैमिली है वो रिच फैमिली ढूंढेगी, जो बाप है पिताजी हैं वो अपनी बेटी के लिए वही वही ढूंढेंगे ना भाई जिनकी परंपरा, प्रतिष्ठा, अनुशासन ये सब हो। तो वैसा ही है भाई कि ये मैट्रिमोनियल अलायंसेस। अब इसमें याद करो कि जब फ्रांस का जो किंग था लुइस के सिक्सटीन जो था, उन्होंने किससे शादी करी थी, ऑस्ट्रिया की प्रिंसेस से शादी करी थी ना, जिसको लोग पसंद नहीं करा करते थे फिर भी करी थी। तो वही बात है कि ये फ्रेंच बोला करते थे और उसके बाद क्या था कि इनका जो था फैमिली, अपनी फैमिली में जो मैट्रिमोनियल होता है शादी वाला, ठीक है, शादी से रिलेटेड चीज, अलायंसेस होता है कि जोड़ा या कोई पैक्ट या समझौता, तो वैसा होता था अपनी फैमिली में अपने क्लास के लोगों में ही हुआ करता था। इनका नंबर स्मॉल था, मतलब <coughs> अब एरिस्टोक्रेटी देखा, एरिस्टोक्रेसी देखा जाए, जो एरिस्टोक्रेट्स हुआ करते थे इनका काउंट कम था। फ्रेंच रिवोल्यूशन वापस से याद करो नाइन्थ क्लास का कि जो थर्ड स्टेट वाले कॉमनर हुआ करते थे वो बहुत बड़े अमाउंट में हुआ करते थे, नोबल क्लास वाले जो थे वो कम अमाउंट में हुआ करते थे, मतलब कम लोग हुआ करते थे पर खूब पैसा हुआ करता था इनके पास। तो ये जो था इनका ग्रुप स्मॉल था, बट इसके अंदर कौन आते थे, पीजेंट्स भी आया करते थे। कभी कभी जो थी इनकी मेजर पॉपुलेशन क्या कहलाती थी, पीजेंट्स की भी होती थी इसके अंदर। पीजेंट्स मतलब जिनके पास खूब बड़ी जमीन खेती है, और ये क्या करते थे अपने यहाँ पे सर्फ रखा करते थे। सर्फ इस कपड़े धोने वाला मत याद कर लेना।
सर्फ जो अपने दास हुआ करते थे, that is सर्फ। भूलना मत इस चीज को, ऐसी ओ आर एफ मत लिखाना कभी भी, बहुत मैडम से बहुत मार पड़ेगी एग्जाम में। तो भाई क्या था, मेजर पॉपुलेशन इनकी किसमें थी, पीजेंट्स पे थी। और क्या करते थे ये बड़े बड़े बहुत जो ये बड़े बड़े जमींदार होते थे, अपने जमीन पे लगा ली, किले के किले जमीन है इधर तो, और लगा ली भाई मजदूर लगा ली 100 की तादाद में, 200 की तादाद में। तो बेसिकली ये हुआ करते थे, ठीक है। अब ये कहाँ पे मिलते थे, वेस्टर्न पार्ट, वेस्टर्न पार्ट में तो टी-, अब देखो यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक समझो, यूरोप जैसे इंडिया सेंट्रल, अपन इंडिया में बोलते हैं ना रेलवे में, अपन रेलवे में ट्रैवल करते तो बोलते हैं पश्चिम रेल, वेस्टर्न रेलवे, उत्तर रेलवे, पूरब रेलवे, जो भी है दक्षिण रेलवे। तो वैसे ही यहाँ पे यूरोप में वेस्टर्न पार्ट में कौन होते थे, जो किसान हुआ करते थे वो तो रेंट पे दे दिया करते थे कि ये हमारी जमीन है, तुम हमें रेंट दोगे, खेती करनी है जो करनी है करो, पर तुम हमें इसका रेंट दोगे। वहीं ईस्टर्न पार्ट में क्या हुआ करते थे, और ईस्टर्न और सेंट्रल यूरोप में वो गुलाम रख लिया करते थे, अपने दास रख लिया करते थे कि भाई तुम हमारे लिए खेती करो। तो यहाँ के पीजेंट्स की अब दो क्वालिटी समझ में आती है अपने को इससे कि जो वेस्ट साइड वाले थे वो तो रेंट पे दे दिया करते थे कि हमें रेंट से मतलब है, रेंट दो, ठीक है। इसके बाद जो ईस्टर्न और सेंट्रल साइड वाले थे वो क्या किया करते थे, वो दास रखा करते थे, वो अपने गुलाम रखा करते थे और उनसे खेती करवाया करते थे। चलो लास्ट पॉइंट देखेंगे, इसके बाद अपन कमेंट्स देखेंगे, ठीक है। The western part and western, the western part of Central Europe, western and Central Europe growth the industrial production, ठीक है। एंड uh, इसमें बेसिकली बताया गया है कि भाई यहाँ पे अब जो वेस्टर्न पार्ट था और जो सेंट्रल पार्ट था यूरोप का, वहाँ पे इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन हुआ। इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन कहाँ पे हुआ, वेस्टर्न और सेंट्रल पार्ट में। इससे क्या हुआ, बिजनेस बढ़ेगा, टाउन्स बढ़ेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे जो है कॉमर्शियल लोगों की एक कमर्शियल क्लास उभर के आ रही है, मतलब ये वर्कर क्लास है, ये वो मिडिल क्लास है, ये कहाँ से आई है, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन की वजह से आई है। जब, जब इंडस्ट्री सेट हुई है तो जिन लोगों ने इंडस्ट्री सेट करी उनकी जो क्लास निकल के आई है, वो जो समाज का ग्रुप निकल के आया है, वो जो ग्रुप है वो था अपना न्यू मिडिल क्लास। आई बात समझ में? चलो फटाफट से कमेंट्स देखते हैं लास्ट पॉइंट के बाद कि भाई क्या क्या डाउट है आप सभी को। फटाफट से कमेंट्स पे देखा जाए कि क्या है क्या नहीं आया है, जल्दी से देखते हैं कमेंट्स अपने। ओके बेटा, ओके, तो लास्ट पॉइंट मैं दोबारा क्लियर कर देती हूँ। Second point, the member of this society is a common way of life. Common way of life होता है आर्यन कि एक पर्टिकुलर कल्चर था कि मतलब हम सब एक ही शेड्यूल फॉलो करेंगे, 8 मिनट में खाना खाना है तो 8, अब, अब जैसे मिलिट्री फैमिलीज होती है ना तो वहाँ पे बहुत स्ट्रिक्ट रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं कि भाई आपको 8 मिनट के अंदर खाना खाना है, तो वो 8 मिनट का खाना मतलब सारे घर के मेंबर 8 मिनट का ही खाना खाएँगे। इनकी लाइफस्टाइल जो होती है नॉर्मल लोगों से थोड़ी अलग होती है, पर आपस में देखा जाए तो सबकी सेम होती है। इसे अपन अपना, इसे अपने घर से रिलेट करके देखो, कि हमारे घर में पूड़ी के साथ आलू की सब्जी बनती है, जरूरी तो नहीं किसी और के घर में बने, बट हमारे घर, अपनी बुआ के घर, मामा के घर, वहां पे यही बनेगी, क्योंकि हम लोग एक ही जैसे लोग हैं। फोर्थ पॉइंट बताती हूँ बेटा। फोर्थ पॉइंट जो है, this group was very small. भाई इनका नंबर बहुत कम था, इनकी तादाद बहुत कम थी, पॉपुलेशन में बहुत कम थे, ठीक है, पॉपुलेशन में बहुत कम थे और मेजरली क्या थे, पीजेंट्स मतलब किसान या फार्मर हुआ करते थे। कौन सी एक्स्ट्रा बुक प्रेफर करोगे बेटा? NCERT तो अपनी गॉड है, बाइबल वही है। इसके बाद भी अगर आपको करना है तो एग्जाम आइडिया प्रेफर कर सकते हैं, एग्जाम आइडियाज के क्वेश्चंस अच्छे होते हैं और वै-, वैसे मैं बोलूंगी ला-, बोलूंगी लास्ट ईयर के पेपर कर लो, ज्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। फिफ्थ और सिक्स्थ पॉइंट बताते हैं। फिफ्थ और सिक्स्थ पॉइंट होता है कि भाई, अब मैंने बोला फोर्थ पॉइंट में कि मेजरली लोग फार्मर्स हुआ करते थे। फार्मर्स में क्या होता है कि भाई फार्मर्स के बाद अब इनके पास बड़ी-बड़ी जमीन है, बड़ी जमीन का मतलब हुआ अब कैसे खुद तो खेती करेंगे नहीं, इतना पैसा है तो, इतना पैसा है तो वो क्या करेंगे, जो यूरोप के वेस्टर्न पार्ट वाले थे, वेस्टर्न पार्ट वाले फार्मर तो क्या करते थे, टीनेंट्स मतलब होता है रेंट पे देना। क्या होता है टीनेंट्स का मतलब, रेंट पे दे देना। तो <coughs> किराएदार, जैसे किराएदार होते हैं ना, वैसे किराए पे जमीन दे दिया करते थे। किसको, जो कि जिनके पास जमीन नहीं हुआ करती थी उनको, या फिर जो छोटे खे-, जो छोटे छोटे ओनर्स हुआ करते थे उनको। इसके अलावा अब ईस्टर्न और सेंट्रल पार्ट ऑफ यूरोप में क्या होता था, वो गुलाम लगा लिया करते थे कि भाई हमने 100 गुलाम खरी-, ले आए हैं, ट्रेड स्लेवरी तो होती थी, वो ले आए, तो उन्होंने बोला कि भाई अब क्या करना है, तुम खेती करो, इस पे हमारे को चाहिए। नोट्स बेटा आज आपको कल तक मिल जाएंगे लास्ट दो क्लासेस के, ठीक है, लास्ट दो क्लास के आपको नोट्स कल तक मिल जाएंगे। इसके बाद के क्लास के नोट्स आपको संडे तक मिल जाएंगे। चलिए अब देखते हैं लास्ट पॉइंट जो पूछ रहा था, लास्ट पॉइंट क्या था कि अब देखो ये तो बात हुई एरिस्टोक्रेट्स की, धीरे धीरे क्या हुआ, खेती के बाद इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन आया, तो इंडस्ट्रीज सेट हुई। तो इंडस्ट्रीज मतलब जो हमारी फैक्ट्रीज वगैरह होती हैं वो सेट हुई। तो फैक्ट्रीज जो होती हैं, फैक्ट्रीज के कारण क्या हुआ, फैक्ट्रीज जैसे भी सेटल अप हुई तो उन्होंने क्या करा, धीरे धीरे टाउन, अब फैक्ट्रीज कहाँ सेट होंगी, टाउन्स के अंदर। टाउन्स में जो लोग अब उस फैक्ट्रीज में काम करने लगे तो उनका एक नया ग्रुप बना, तो उनका जो ग्रुप बना वही बना द न्यू मिडिल क्लास। इसके बारे में अपन नेक्स्ट स्लाइड में डिटेल से पढ़ेंगे। बेटा अवनी सर्फ मतलब होता है जो गुलाम होते हैं, दास होते हैं। अखिलेश आपको भी यही बात समझा रही हूँ कि सर्फ मतलब जो होता है गुलाम या फिर दास जो होते हैं वो होते हैं। अगली, अगली स्लाइड पे चलते हैं। I hope ये डाउट आप सभी को क्लियर हो गया है। चले अगली क्लास स्लाइड पे, चलिए देखते हैं अगली स्लाइड क्या कह रही है। अगली स्लाइड कह रही है हमारी कि the new middle class. Aristocrats पढ़े अपन ने, स्क्रीनशॉट ले लो, फटाफट से ले लो, क्या लोगे स्क्रीनशॉट फटाफट से लो इसका, वैसे नोट्स में आपको सब मिल जाएगा। इसके बाद चलिए अगली स्लाइड पे चलते हैं। अगली स्लाइड क्या कहती है अपनी, अगली स्लाइड कहती है कि अब मिडिल क्लास का, मैंने आपको बताया मिडिल क्लास कहाँ से आए, इंडस्ट्रियलाइजेशन से आए। जब जब इंडस्ट्री सेट हुई वहां से आए। तो अब देखो यहाँ पे भी जो, अब ऐसा तो नहीं है कि पूरे ऑल ओवर द यूरोप में एक ही बार में सारी इंडस्ट्री सेट हो गई। इंग्लैंड में भी, फ्रांस में भी, सब जगह एक ही बार किसी ने आइडिया डाला, बॉम्ब ऐसे ड्रॉप किया, इधर एक इंडस्ट्री इंग्लैंड में डाल दी, एक फ्रांस में डाल दी, ऐसा तो नहीं हुआ था। इंग्लैंड में जो इंडस्ट्रियलाइजेशन था वो पहले आया था, फ्रांस और जर्मनी के पार्ट्स, कुछ पार्ट्स में बाद में आया था। तो इंग्लैंड में कब आया था? जो एटीन सेंचुरी थी उसकी सेकेंड हाफ में आ गया था, मतलब 1750 के अराउंड आ चुका था, ठीक है। अब फ्रांस और जर्मनी में कब आया? नाइनटीन सेंचुरी में आया, <coughs> मतलब जो 1800 से 1900 का टाइम है तब आया। तो अब नाइनटीन सेंचुरी में एक नया सोशल ग्रुप बन के आया, क्योंकि फ्रांस में अब इंडस्ट्रियलाइजेशन आया, जर्मनी में आया। अब जब जब इंडस्ट्रियलाइजेशन आया मतलब फैक्ट्री सेट हुई, मतलब क्या इंडस्ट्रियलाइजेशन का, फैक्ट्रीज का सेटअप होना बेसिकली यही है। अलग अलग फैक्ट्री सेट हुई, जो नई नई फैक्ट्री सेट हुई तो उनमें काम करने वाला भी तो जो चाहिए था, काम करने वाले कौन बने? वर्कर बने। अब वर्कर्स का अपना एक ग्रुप बना, भाई किसानों का, पीजेंट्स का तो एक ग्रुप था, था। वर्कर्स ने अपना एक ग्रुप बनाया। सबको होता है ना कि हम अपने जैसे लोगों के साथ ग्रुप बनाए, सोसाइटी बनाए, तो वैसा ही वर्कर्स ने एक ग्रुप बनाया। वर्कर्स ने ग्रुप बनाया, क्या करा, ये थे वर्किंग क्लास पॉपुलेशन। तो हाईलाइट क्या थी इस सोसाइटी की? ये थे working class population. Second highlight थी मिडिल क्लास ऑफ इंडस्ट्रियलिस्ट, इसमें थे बिजनेसमैन, प्रोफेशनल्स। अब इसमें टीचर भी आ गए, लॉयर्स भी आ गए, ये सारे लोग आ गए। प्रोफेशनल्स मतलब जो प्रोफेशनल बिजनेस वाले लोग होते हैं ना, सूट बूट पहन के जो आते हैं वैसे वाले। बिजनेसमैन जो बिजनेस करते हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट जिनकी फैक्ट्री हुआ करती है। तो बेसिकली इस ग्रुप में पहला कैरेक्टरिस्टिक हुआ अपना, यहाँ से कैरेक्टरिस्टिक याद रखो कि भाई वर्किंग क्लास पॉपुलेशन हुआ करती थी, दूसरा था मिडिल क्लास के लोग जो कि इंडस्ट्रियलिस्ट, बिजनेसमैन और प्रोफेशनल्स हुआ करते थे। अब इसके बाद तीसरी चीज क्या है कि ये लोग क्या थे, प्रोफेशनल्स होते थे, थोड़े पढ़े लिखे होते थे, एजुकेटेड होते थे। इन मतलब क्योंकि इनके पास पैसा तो आ गया था, बट अभी फ-, उसमें एरिस्टोक्रेट्स में नहीं जा सकते थे क्योंकि उनको बाय बर्थ तो कोई प्रिविलेज नहीं मिली हुई थी। तो इन्होंने क्या करा, पढ़ाई करी, इनके माइंड में आया नेशनलिज्म का थॉट। इन्हें आया कि भाई पढ़े लिखे हैं तो ये आर्ग्यूमेंट करा करते थे, मतलब अच्छे खासे कोई उनको कुछ बोल के जाता था ना तो ऐसा नहीं कि चुपचाप सुन लिया बिल्कुल ऐसे भोला बच्चा बन के, नहीं, हमने पढ़ाई लिखाई करी तो हमें पता है कि ये बात तो ऐसे नहीं होती है। लिबरल मतलब इन्हें आजादी चाहिए थी कि सारा हम ही क्यों भुगते हैं, और ये लोग सख्त अगेंस्ट में थे कि जो भी बचपन से पैदा होते ही आपको जो भी फायदे प्रिविलेजेस मिल जाते हैं ना, जैसे राजा या फिर नोबल क्लास वाले लोगों को मिल जाते थे कि तुम नोबल क्लास में पैदा हुए तो तुम्हें टैक्स नहीं देना पड़ेगा, तो वो वाली चीज इनके सख्त अगेंस्ट में थी। इनके अंदर नेशनलिज्म जो था वो कूट कूट के भर गया था। नेशनलिज्म मतलब कि एक नेशन बनाना है जिसमें सभी लोगों की एक कॉमन पहचान हो, सोसाइटी अलग-अलग ना हो।
तो जो आइडिया ऑफ Nationalism था इनके अंदर बहुत स्ट्रॉन्गर था, क्योंकि इनके अंदर एजुकेटेड लोग थे, लिबरल लोग थे और मिडिल क्लास वाले जो ग्रुप थे, जो कि हमेशा से ही अत्याचार के शिकार रहे हैं, ये वो लोग थे। तो इनको चाहिए था कि भाई अपना एक ऐसा देश बनाओ, अपना एक ऐसा पहचान बनाओ जिससे हम लोग कभी भेदभाव ना करें, मतलब हम में कभी भेदभाव ना हो, कानून के सामने हम हमेशा इक्वल हों, ठीक है। अब सेंट्रल और ईस्टर्न यूरोप में ये ग्रुप छोटे नंबर में थे नाइनटीन सेंचुरी तक। अब क्या धीरे धीरे ये ग्रुप बने ना, क्या होता है नाइनटीन सेंचुरी में धीरे धीरे तो इंडस्ट्रीज आनी शुरू हुई। अब धीरे धीरे इंडस्ट्रीज आनी शुरू हुई तो धीरे धीरे ये ग्रुप बनने शुरू होंगे, धीरे धीरे ग्रुप बने तो इनका नंबर अभी भी क्या था, स्मॉलर था। आई बात समझ में? चलिए लास्ट पॉइंट देखते हैं। It was among the educated liberal middle class, यही बताया मैंने आपको। ये किसके अगेंस्ट में थे, ये किस चीज के अगेंस्ट में थे? जो एरिस्टोक्रेट लोग थे, जिनको बाय बर्थ इतनी ज्यादा फेम मिला हुआ था, जिनको इतने ज्यादा एडवांटेज मिले हुए थे, इनको नहीं पसंद है। ये बोलते थे ये सब खत्म होने चाहिए। आई बात समझ में? चलिए तो फटाफट से कमेंट्स देख लेते हैं कि भाई क्या आपको क्या डाउट्स हैं इसके अंदर, क्या क्या डाउट आ रहे हैं सभी को, जल्दी से बताइए। First second third point repeat करना है, इसके अलावा और बताइए। <coughs> ठीक है, चलिए फर्स्ट सेकंड थर्ड पॉइंट मैं आपको रिपीट कर देती हूँ। क्या है फर्स्ट सेकंड पॉइंट? सबसे पहली बात, फर्स्ट पॉइंट था कि इंग्लैंड के अंदर इंडस्ट्रियलाइजेशन कहाँ से आया, इंग्लैंड कब आया, हाफ ऑफ एटीन सेंचुरी, मतलब एटीन सेंचुरी अगर मैं बोल रही हूँ तो 1750 के अराउंड, ठीक है, क्योंकि अपना पीछे चलता है इसमें। अब इसके बाद जर्मनी और फ्रांस में कहाँ पे आया, नाइनटीन सेंचुरी के अराउंड आया, मतलब 1800 से अपना 1900 के टाइम पीरियड में आया। आई बात समझ में? पहला पॉइंट। सेकंड पॉइंट है नाइनटीन सेंचुरी के अंदर एक नया सोशल ग्रुप आया। सेकंड पॉइंट सिंपल कह रहा है कि जब ये इंडस्ट्रीज आई ना तो नाइनटीन सेंचुरी में एक नया सोशल ग्रुप बन के आया। तीसरा पॉइंट है कि उस सोशल ग्रुप को क्या कहा गया, द न्यू मिडिल क्लास कहा गया। उसका मेजरली पॉपुलेशन कैसी थी, वर्किंग क्लास पॉपुलेशन थी, मिडिल क्लास वाले लोग थे, जिसमें कौन, उनका प्रोफेशन क्या था, फैक्ट्रीज हुआ करती थी, इंडस्ट्रियलिस्ट हुआ करते थे, बिजनेसमैन जो बिजनेस किया करते थे वो हुआ करते थे, प्रोफेशनल मतलब जो एजुकेटेड टीचर हुआ करते थे वो हुआ करते थे। आई बात समझ में? कोई डाउट इसके अंदर? They were working class population. चलिए आगे देखते हैं, और कोई डाउट नहीं है? चलो तो फिर अपन देखते हैं अगली स्लाइड क्या कह रही है। अगली स्लाइड पे आने से पहले चलो एक पोल करवा लिया जाए। पोल करवाते हैं कि कितना समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो फटाफट से बताइए कि आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। अब देखते हैं लिबरल, लिबरलिज्म। अभी तक हमने पढ़ा मिडिल क्लास क्या था, एरिस्टोक्रेसी क्या थी। अब हमें क्या पढ़ना है भाई, लिबरलिज्म क्या है, क्योंकि लिबरलिज्म से ही हम आगे चैप्टर को प्रोसीड कर पाएंगे। ये टर्म आपने पढ़ी होगी नाइन्थ क्लास के अंदर। ये जो टर्म है आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ी है। नाइन्थ क्लास में क्या कब पढ़ी थी, जब हम क्या पढ़ रहे थे, चैप्टर नंबर सेकंड पढ़ रहे थे, socialism in Europe and Russian revolution. तो सोशलिज्म इन यूरोप में हमने ये बात पढ़ी थी कि भाई क्या है, लिबरलिज्म क्या होता है, तो चलो फटाफट से रिमाइंड करवा देती हूँ कि लिबरलिज्म क्या होते हैं। हिंदी में अपन इसे कहें तो उदारवाद कहते हैं। Thank you Sabrina, thanks a lot. Notes बेटा आपको ऐप पे मिल जाएंगे। ये जो फिफ्थ पॉइंट है अखिलेश, अपन बाद में रिपीट कर देते हैं। Thank you अनुराग। चलिए अब लिबरलिज्म के बारे में देखते हैं। लिबरलिज्म क्या होता है, इसे कहते हैं उदारवाद। उदारवाद, ठीक है, उदारवाद मतलब कि वो लोग जिन्हें आजादी थोड़ी प्रिय थी, जिन्हें पसंद था आजाद हो, ये जो राजा का सिस्टम है वो हो खत्म। हाँ बिल्कुल आर्यन, स्क्रीनशॉट ले लीजिए आराम से, ठीक है। तो during the nineteen century the idea of nationalism and liberalism was the closely related to Europeans. भाई नेशनलिज्म मतलब राष्ट्रवाद, लिबरलिज्म मतलब उदारवाद। तो नाइनटीन सेंचुरी के टाइम पे यूरोपियंस ना काफी अटैच हो गए थे, फीलिंग्स ही आ गई थी भाई उनको इनके साथ, ठीक है। तो फीलिंग्स किसकी आई थी इन्हें? उदारवाद की और राष्ट्रवाद की। भाई इन्हें क्या चाहिए था? हमें अपना एक नेशन चाहिए, सबसे पहली बात। दूसरी बात हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए कि भाई हम लोगों को वोटिंग राइट्स हों, या फिर जो है जो नोबल क्लास वगैरह है ये सब खत्म हो जाए, ठीक है। लिबरल्स जो थे वो वो लोग थे जो सोसाइटी चेंज करना चाहते थे, लिबरल्स और रेडिकल्स। यस निधि, लिबरल्स जो थे वो सोसाइटी चेंज करना चाहते थे, ये वो लोग थे, इनको नेशनलिज्म पसंद था। बट यहाँ पे एक बात ध्यान रखना कि लिबरल्स वो लोग नहीं थे जो ये चाहते थे कि सबको वोटिंग राइट मिले, ये इनका डिसएडवांटेज था, ठीक है। तो हम यहाँ पे वही चीज पढ़ेंगे। नरम दल नहीं, नरम दल कह सकते हो बट नहीं, मतलब एग्जैक्टली वो नहीं कहेंगे। नरम दल है यार बेटा इंडिया में आते हैं, ये वो वाले लिबरल्स नहीं हुआ करते थे, ठीक है। हाँ निधि, ये वाली बात सही है कि वो सोसाइटी चेंज करना चाहते थे, ठीक है। चलिए, the word liberalism कहाँ से आया? यहाँ पे आता है वन मार्क क्वेश्चन, तो इसको फोकस करके पढ़ेंगे अपन, क्योंकि भाई वन मार्क में एमसीक्यू में पूछ लिया जाएगा कि लिबरलिज्म वर्ड जो कहाँ से डिराइव हुआ है। डिराइव हुआ है द लैटिन वर्ड लिबर से। ध्यान से सुन लो, लिबर से जो है वो डिराइव हुआ है। इसका मतलब होता है फ्री, फ्रीडम। फ्री मतलब वैसे नहीं कि मुफ्त में बट रहे हैं, वैसा नहीं है। फ्री मतलब कि हमें आजादी चाहिए, हमें जो राजा के अंडर है वो नहीं रहना है। इनका मतलब इनको चाहिए था कि भाई ये मोनो मोनार्की जो है, ऑटोक्रेसी जो है, सब खत्म हो, जितने भी इन लोगों को वीआईपी ट्रीटमेंट मिल रहे हैं ना वो बिल्कुल खत्म हो जाए, ठीक है। तो यूरोप में जो मिडिल क्लास वाले थे, अब चाहिए किसको आजादी? अपर क्लास वाले क्यों मांगेंगे आजादी, उनको तो वैसे ही फायदे मिल रहे हैं। जो अपर क्लास वाले थे वो क्या कहते थे, उनको तो नहीं चाहिए आजादी, तो उन्होंने क्या कर, मिडिल क्लास वालों को चाहिए था लिबरलिज्म। उनका मतलब था, उनकी नजर में लिबरल होना ही मतलब था आजादी। अगर हमारे पास लिबरल, लिबरलिज्म है तो हम आजाद हैं। नहीं रुकी है बेटा, क्लास नहीं रुकी है, दोबारा से ध्यान से रिफ्रेश करिए अपने फोन को, इंटरनेट चेक करिए, ठीक है। चलिए, लिबरलिज्म मतलब था फ्रीडम, हर एक इंडिविजुअल जो है इक्वल हो। सिंपल भाषा में सेकंड पॉइंट को समझेंगे कि भाई सबसे पहली बात, ये वर्ड कहाँ से आया लिबरलिज्म? लैटिन भाषा जो होती है उसका वर्ड होता है लिबर, जिसका मतलब होता है फ्री होना, ठीक है, फ्री हो गए, ठीक है। अब इसके बाद था कौन लोग लिबरलिज्म चाहते थे? मिडिल क्लास वाले। उनका लिबरलिज्म से क्या रिश्ता था, वो क्या समझा करते थे? वो समझा करते थे अगर उनके पास लिबर्टी आ गई, लिबरलिज्म आ गया, तो मतलब वो सभी लोग जो होंगे लॉ के सामने इक्वल होंगे, कानून के सामने इक्वल होंगे, कानून से ऊपर कोई भी नहीं होगा, कोई वीआईपी ट्रीटमेंट नहीं होगा, कहीं पे टैक्सेस वगैरह नहीं जाएंगे, सब इक्वली टैक्स पे करेंगे। तो ये वो लोग हुआ करते थे। अब इनका फोकस किस पे था कि जो गवर्नमेंट हो वो लोग ही चुने। दे स्ट्रेस्ड, स्ट्रेस मतलब होता है फोकस करना, तो इस यहाँ पे स्ट्रेस वो वाला स्ट्रेस नहीं कि टेंशन आ रही है, यहाँ पे स्ट्रेस होता है कि इनका मेजर जो फोकस होता था वो इसी पे होता था कि भाई ये जो है लोगों के द्वारा चुनी हुई गवर्नमेंट होनी चाहिए, लोग जो चुने वो वाली गवर्नमेंट होनी चाहिए, ठीक है। अब जब फ्रेंच रिवोल्यूशन हुआ, अब बात हो रही है फ्रांसीसी क्रांति की, तो फ्रेंच रिवोल्यूशन हुआ तो लिबरलिज्म ने एक नया रूप ले लिया। मतलब यहाँ पे तो मतलब था कि फ्रीडम हो, बट जैसे ही फ्रेंच रिवोल्यूशन आया ना तो इस वर्ड का एक नया मतलब निकल आया, यार लोग अलग बात अलग। वो वाला गेम सुना है चाइनीज विस्पर, किसी के कान में एक बात बोलते हैं वो एंड तक जाती है तो क्या बात पहुंच जाती है, उस बात का मतलब चेंज हो जाता है। तो वैसा ही ये गेम है भाई कि लिबरलिज्म यहाँ के लोगों के लिए तो मतलब था कि फ्रीडम चाहिए, बट अब जब फ्रेंच रिवोल्यूशन आया तो फ्रांस के लोगों ने अलग मतलब दे दिया। क्या मतलब दिया उन्होंने? दिया the end of autocracy and clerical privileges. Clerical privileges क्या होते हैं भाई? अभी तक अपन नोबेलिटी के बारे में पढ़ रहे थे, यहाँ पे आया अपना first estate. Back to ninth class, flashback, टाड़ा टाड़ा। फ्लैशबैक में क्या हुआ, वहां पे फर्स्ट स्टेट पे कौन आया? फर्स्ट स्टेट में आए क्लर्जी वाले लोग। क्लर्जी लोग कौन होते हैं? जो चर्च वाले लोग होते हैं, चर्च के लोग जिनको बहुत ज्यादा प्रिविलेजेस मिली हुई है। भाई चर्च में है, चर्च वाले लोग हैं, महात्मा परमात्मा जो भी महात्मा आत्मा है वो सारे यही है, ठीक है। तो वो चाहते थे सबसे पहले तो ऑटोक्रेसी खत्म हो। ऑटोक्रेसी क्या बताई थी? जो निरंकुश शासन है राजा का वो खत्म हो, भाई राजा के पास जितनी पावर है वो ले ली जाए, और जो क्लेरिकल प्रिविलेजेस हैं, जो कि जो क्लर्जी ग्रुप वाले लोग हैं उनके पास जितने भी फायदे हैं, जितने भी एडवांटेज हैं वो खत्म हो। तो यहां से हमारे पास लिबरलिज्म के दो मतलब आए, लोग अलग सोच अलग। तो पहला तो मतलब निकला लिबरलिज्म मतलब फ्रीडम, सेकंड मतलब निकला हमारा लिबरलिज्म मतलब एंड ऑफ ऑटोक्रेसी, ठीक है। अब इसके बाद था इसका एक और मतलब निकला भाई framing of constitution and formation of government. इन लोगों का एक और मतलब क्या निकला कि भाई संविधान बनाना है और क्या करना है, गवर्नमेंट बनानी है, एक पार्लियामेंट बनाना है, ठीक है। अब नाइनटीन सेंचुरी के लिबरल्स ने किस पे किया था? राइट टू प्रॉपर्टी पे।
भैया राइट टू प्रॉपर्टी क्या है? अपनी प्रॉपर्टी तो अपनी होती है, अब क्या राइट टू प्रॉपर्टी जो है वो है नहीं। जब राजा का शासन था फ्रांस में तो राजा को जो प्रॉपर्टी पसंद आई, सपोज करो आपका बिजनेस मस्त चल रहा है भाई, खूब पैसे आ रहे हैं बोरे भर भर के, बट अब क्या हुआ, राजा को लगा यार ये घर अच्छा है, इसके पास पैसा बहुत है, इसका बिजनेस मुझे लेना है, तो तुम उसको राजा को क्वेश्चन नहीं कर सकते कि भाई तुम हमारा बिजनेस मत लो, वो तुमसे ले लेगा और तुम कुछ भी नहीं कर पाओगे। तो इन लोगों ने फोकस करा भाई जिसकी प्रॉपर्टी है वो उसकी प्राइवेट प्रॉपर्टी है, किसी और का उस पर कोई हक नहीं है। कल को लगे कि यार मम्मी की प्रॉपर्टी जो है अब तो अपनी हो गई है, बट उस टाइम पे वैसा नहीं होता था। राजा को अच्छी लगी तो राजा जो है मम्मी पापा की सारी की प्रॉपर्टी ले जाया करते थे। प्रशांत, क्लेरिकल प्रिविलेज होता है, क्लेरिकल मतलब क्लर्जी लोग, क्लर्जी जो फर्स्ट एस्टेट वाले होते हैं, जो चर्च के लोग होते हैं वो लोग। समझ में आया आपको? चलिए आगे देखते हैं। इस स्लाइड में कोई भी डाउट हो तो फटाफट से देखते हैं, कमेंट्स रिफ्रेश करे जाए फटाफट से प्लीज। सेकंड पॉइंट रिपीट कर दो बेटा, सेकंड पॉइंट इतनी बार समझाया है फिर भी रीति आपको समझा देती हूँ कि भाई सेकंड पॉइंट प्रिंस आपको भी समझा देती हूँ। सेकंड पॉइंट क्या कह रहा है, लिबरलिज्म, मेन फोकस पॉइंट यही है। लिबरलिज्म किस वर्ड से आया है? लिबर से। लिबर का मतलब क्या होता है? फ्री होना, आजादी मिलना। तो मिडिल क्लास वालों के लिए लिबरलिज्म क्या था? उनको मतलब था कि भाई जो है हम लॉ के सामने इक्वल हों और हम आजाद हों। ठीक है, आई बात समझ में? चलो कोई डाउट नहीं है, अगली स्लाइड पे चलते हैं। अगली स्लाइड क्या कह रही है? अगली स्लाइड कह रही है वही लिबरलिज्म का आगे क्या थॉट प्रोसेस है। अभी तक हमने लिबरलिज्म वर्ड का मतलब समझा कि लोग अलग-अलग, उनकी बातें अलग-अलग। तो अब इसके बाद था कि लोगों को क्या चाहिए था कि उनको वोटिंग राइट नहीं था। यहीं पर लिबरलिज्म का डिसएडवांटेज आता है। जो उदारवाद थे, जो लिबरल लोग थे, उन लोगों ने सारी बात अच्छी बोली। उन्होंने बोला कि सब लॉ के आगे इक्वल होंगे, सबको एक कॉन्स्टिट्यूशन चाहिए। बट अब जब वोटिंग की बात आई, जो यूनिवर्सल सफरेज है, सफरेज मतलब यहाँ पे लिख रही हूँ, सफरेज मतलब होता है राइट टू वोट, मतलब जो वोट देने का अधिकार होता है वो सबको नहीं मिलेगा। उनका था जिसके पास पैसा है उसका वोट है, जिसकी प्रॉपर्टी है उसका वोट है। तो बेसिकली हाँ बेटा, सिलेबस में, बोर्ड का सिलेबस यही है, बोर्ड के सिलेबस में ही पढ़ रहे हैं अपन ये, ठीक है। तो ये जो है राइट टू फ्रीडम में क्या हुआ कि right to free, sorry suffrage क्या हुआ, इनको जो है वोट देने का अधिकार किसको मिलेगा? सिर्फ उनको मिलेगा जिनके पास प्रॉपर्टी होगी। तो जो ये सफरेज है, सफरेज, अब यहाँ पे प्रॉपर्टी किसके पास होती थी? वापस से नाइन्थ क्लास में जाना पड़ेगा। नाइन्थ क्लास में क्या था, दो तरह के सिटीजन हुआ करते थे, active and passive citizen. Active citizen वो, वो जो लोग जिनके पास प्रॉपर्टी हुआ करती थी, जो टैक्स दिया करते थे। पैसिव वो लोग जिसमें बच्चे, बूढ़े या फिर औरतें आया करती थी, या फिर वो लोग आया करते थे जिनके पास कोई प्रॉपर्टी नहीं होती थी, जो टैक्स नहीं दिया करते थे। तो बेसिकली बेटा यहाँ पे लिबरलिज्म वालों ने बोला तुम्हारी इक्वालिटी तो ठीक है, सब लॉ के बरा-, लॉ के सामने है, बट जो वोटिंग का राइट है वो किसे मिलेगा? जिनके पास प्रॉपर्टी होगी।
ठीक है, बेशक अब ये बात ना फ्रेंच रिवॉल्यूशन में यही मैं समझाना चाह रही हूँ कि जब हमने फ्रेंच रिवॉल्यूशन पढ़ा था तब भी यही हुआ था कि चाहे वोटिंग का राइट किसी को भी एक साथ नहीं मिला था, विमेन ने बहुत ज्यादा स्ट्रगल किया है वोटिंग राइट के लिए हमेशा से ही। तो यहाँ पे था कि जो वोटिंग राइट है वो सबको नहीं मिलता, वो यूरोप, अकेला यूरोप ने, यूरोप के बाहर कंट्री की यही हालत थी कि भाई सबको वोटिंग राइट नहीं देंगे, वो आदमी जिनके पास प्रॉपर्टी है सीधा उन्हीं को मिलेंगे। ठीक है, इसके बाद था, उसके बाद नेपोलियन आया। नेपोलियन ने भी यही करा, नेपोलियन ने भी वोटिंग राइट में ज्यादा चेंजेस नहीं किए। उसने बेशक नेपोलियन ने कोड लगा दिया था 1804 में, जो हम लास्ट क्लास में पढ़ के आए हैं। इसके बाद था जो वोटिंग राइट था अभी भी लिमिटेड था, सोसाइटी के कुछ ही लोगों को था। उसने भी ज्यादा कोई सुधार नहीं किया, उसने भी बोला था ठीक है वोटिंग राइट जो है चलने दो, वैसे भी उसने तो डेमोक्रेसी खत्म कर दी थी, तो उसको वोटिंग राइट से कोई मतलब ही नहीं बचा था, तुम करते हो तो करो, नहीं करते हो तो मत करो, अपने को कोई लेना देना नहीं है। ठीक है, इसके बाद था, अब थोड़े टाइम बाद जो था विमेन के लिए वोटिंग राइट आए। तो अब सबसे पहली बात थी कि जब नेपोलियन कोड आया तो उसने क्यों राइट नहीं दिए, उसको लगता था कि जो वुमेन होती हैं वो माइनर होती हैं, मतलब ये पेट्रियार्क, हम बोल सकते हैं कि पेट्रियार्की है हमारी सोसाइटी की कि भाई जो आदमी है वो बहुत अच्छा है, वो बहुत अच्छा, मतलब उसको ही औरत, औरत को संभालना है, वुमेन माइनर होती है, जो हमेशा से चलती आ रही है, बट ऐसा नहीं है। पर यहाँ पे था, यहाँ पे यही बोल रहे हैं कि जो वुमेन होती है वो माइनर होती है और उसको उसकी देखभाल के लिए पक्का किसी ना किसी की तो जरूरत पड़ती पड़ती है। जो ये वाली सोच थी, मतलब कि उसकी अथॉरिटी होनी चाहिए या तो उसके पिताजी के पास या उसके पति परमेश्वर के पास। ठीक है, तो वैसी वाली सिचुएशन थी। तो वुमेन को कोई भी वोटिंग राइट नहीं था। टाइम टू टाइम अलग अलग मूवमेंट्स हुए, अलग अलग संघर्ष हुए, आंदोलन हुए, तो उनको प्रॉपर्टीज जो है इक्वल राइट मिले। आंदोलन के बाद जो थे उन्हें इक्वल राइट मिले। चलिए इस स्लाइड में कोई डाउट है? पॉइंट वन और टू क्लियर नहीं हुआ बेटा, पॉइंट वन और टू में कुछ है ही नहीं। सिंपल बात याद रखो, बात का सार याद रखो कि भाई राइट टू वोट सबको नहीं मिला, जिनके पास प्रॉपर्टी थी उन्हें ही मिला। सेकेंड पॉइंट भी यही कह रहा है कि भाई फ्रेंच रिवोल्यूशन भी हुआ, उसके बाद भी जो है लोगों, औरतों को वोटिंग राइट नहीं मिला, सिर्फ वोटिंग राइट गया उनके पास जिनके पास प्रॉपर्टी थी, अदरवाइज किसी के भी पास वोटिंग राइट नहीं गया। इस पूरी स्लाइड का सार यही है कि वोटिंग राइट किसके पास है, जिनके पास प्रॉपर्टी है, और दूसरी औरतें जिनके पास नहीं है राइट। ठीक है, चलिए अगली स्लाइड पे आते हैं। लास्ट दो स्लाइड्स है, फटाफट से फिनिश करते हैं इसे। जो लास्ट स्लाइड है, अब तक जो हम पढ़ रहे थे वो पॉलिटिकल व्यू पढ़ रहे थे कि भाई पॉलिटिकल व्यू से जो ये नेशनलिज्म है क्या है, बट अब क्या पढ़ेंगे, बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से, इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ेंगे। इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू क्या कहता है कि जब लिबरलिज्म आया ना तो मार्केट में ट्रेडिंग बढ़ी, ट्रेडिंग बढ़ी ट्रेड्स बढ़े, क्या ट्रेड्स मतलब बिजनेस में कैसे फायदा हुआ भाई, अलग-अलग टाइप के टैक्सेस लगने लगे थे यहाँ पे। जो टैक्सेस थे, अब इस बात को यहाँ से समझेंगे कि लोग क्या चाहते थे। जैसे हम हर एक स्टेट में जाते हैं तो टोल लगता है, हमें बार-बार टोल कटवाना पड़ता है, हर एक स्टेट में, ज-, किसी भी दिल्ली से गुड़गांव चले जाओ तो भी लग जाता है। तो भाई वैसी वाली बात है कि वो क्या चाहते थे, जो बिजनेसमैन थे, जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे, वो क्या चाहते थे कि भाई ये खत्म हो जाए, ये जो टैक्स जितना दे रहे हैं ये जो है सब खत्म हो जाए। अब खत्म कैसे होगा, कोई उनके लिए आवाज उठाएगा तभी तो खत्म होगा। तो यहाँ पे इसका एक बेसिकली एग्जाम्पल दिया है, जर्मन था, जर्मन में जो थे 39 स्टेट थे, और अब सोचो किसी को ए से लेके डी तक जाना है, बीच में क्या आया बी और क्या आया सी, तो उसको बी वाले पॉइंट पे भी टैक्स देना पड़ेगा, सी वाले पॉइंट पे भी टैक्स देना पड़ेगा, और डी पे जाएगा तो वहां पे भी टैक्स देना पड़ेगा। तो सिंपल पॉइंट थी कि भाई उन्हें हर जगह टैक्स देना पड़ता था। अब सपोज कर लो किसी को क्या करना है, ट्रैवलिंग करनी है हैमबर्ग से न्यूरेमबर्ग तक, तो उसको 11 कस्टम बैरियर्स मतलब 11 जगहों पे जो टैक्स देके फिर आगे जाना पड़ता था। ठीक है, चलिए अब इसके बाद देखते हैं आगे क्या कह रहा है। आगे एग्जाम्पल दिया हुआ है कि एल ए, एल ए क्या होता था, एल ए होता है कि कपड़ा नापने की यूनिट होती है कि भाई कपड़ा जैसे अपन इंच में नापते हैं ना कपड़ा, 5 फीट की साड़ी है, पाँच, पाँच मीटर की साड़ी है, जो भी है, तो वैसे ही होता है एल ए। तो एक जगह पे अलग नाप था, फ्रैंकफर्ट में अलग नाप है, अलग नाप है तो उसका टैक्स भी अलग है, न्यूरेमबर्ग में अपना अलग नाप है तो उसका टैक्स भी अलग है। अब यहाँ से एक टर्म आती है ज़ोलवेरीन। ज़ोलवेरीन क्या होती है? ज़ोलवेरीन होती है कि भाई इतना ज्यादा टैक्स का जो घोटाला चल रहा था, लोगों को इतना टैक्स देना पड़ रहा था, तो वहां के लोगों ने क्या बोला कि भाई अपनी एक यूनियन बनाई। यूनियन बनाई तो उन्होंने क्या बोला, यूनियन बनाते हुए उन्होंने बोला कि उस यूनियन को नाम दिया ज़ोलवेरीन। ज़ोलवेरीन क्या होता है, जैसे यूनियन बनी, इन्होंने सबसे पहले टैक्स हटा दिए, सारे टैक्स कम कर दिए। आई बात समझ में? चलिए इसके आगे क्या था, रेलवेज डेवलप हो गई। तो बेसिकली जो हमारा पॉइंट था ज़ोलवेरीन यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, वो याद रखो। ज़ोलवेरीन क्या होती है, जो कस्टम यूनियंस की एक मतलब जैसे नहीं होता ट्रेड यूनियन बन जाती है, वो ज़ोलवेरीन होती है। चलो चलिए आज की क्लास यहीं पे हम फिनिश करते हैं फटाफट से एक, तो मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय, गुड नाइट।